राची के हुटवार जेल में बंद पुरुमंत्री योगेंदर साव बाहर आये हैं। बाहर निकलते ही सेकड़ों की संख्या में मौजूद समर्थकों ने ढोल लगाड़ों के साथ पुरुमंत्री योगेंदर साव और पुरुमंत्री योगेंदर साव और ततकालिन विधायक निर्मला देवी अधिकरहन का विरोध कर रहे थे। 15 सितंबर 2016 को निर्मला देवी समर्थकों के साथ कफन सत्यागरह पर बैठ गई। यह सत्यागरह 30 सितंबर तक जारी रहा, एक अक्टूबर की सुबद 6 बचे एसपी कुलदीब कुमार, सीओ, सैलेश कुमार सिंग, अन्य पुलिस सरीकारी और जवानों की साथ मौके पर पहुँशे। और सत्यागरह कर रहे हैं लोगों को विरोध समाप्त करने की अपील की, नहीं मानने पर पुलिस बलने विधायक निर्मला देवी को हिरासत में ले लिया। इसके बाद पुलिस के साथ हिंसर जड़प हो गई, भीड ने पुलिस टीम पर हमला कर विधायक को छुड़ा लिया था, इसमें चार लोगों की मौत हो गई थी, होटवार जेल से बाहर निकलने पुर्मुंत्री योगंदर साव ने कहा कि मैं निर्दोश हूँ, मुझे इस संगर्श करने के लिए सिखाया और आज वह बढ़का गाओं की विधायक है, योगंदर साव की बेटी और बढ़का गाओं की विधायक, हमबा प्रसाद ने कहा कि हमारे परिवार को फसाय गया और पिता योगंदर साव को बढ़का गाओं की जनता के लिए सब कुछ किया, आज उने की बदौलत है कि वह बेगुना सावित हुए हैं और जेल से बाहर आए हैं कि अज लोगों में इतना हम लोगों के प्रती इतना वाजिटिव भावना है और हम लोगों के साथ एमोशन जुड़े वे और संदीप हमारे साथ यह सपूरी खबर पर जुड़े वे संदीप पुरमंत्रे ओगंदर साथ जेल से बाहर आए हैं और बेटी ने भी कई बाते जमीन अंतिकरंट किया जा रहा था उस वक्त जो पुरुविधायक निर्मला देवी वहां पे सत्यागरा अंदुलन कर रही थी और उसके बाद सत्यागरा अंदुलन के दर्म्यान इस पुलिस ने उनकी जिरिफ्तारी की थी और यह जो गेंद्र साव जो पेव नको उनका तके हैं लंबे जो दिन से जेल की कजा काटी पड़ी थी इनको और आज इस मामले पर रिखा हुए हैं हलाकि उनका जिसकरा से निकलने के बाद यह कहना है कि जो भी जनता की जो उनके दिरांसवाद शेतर की जनता है उनके लिए उन्होंने लडाई-डड़ी थी और इसको इस केस मताया गया था पर सथे की जीत होती है और कानून जो पुरा बरोसा था जिसके बाद आज सकते हैं तो मंत्री ओबेंद्र साओ उनका जो इसको वर्टा गाउव की विधायक हैं कॉंग्रेस से अम्मा परसाद वे भी मौके पे से उसके अलावे जो कॉंग्रेस क सब्सक्राइब करें तो लड़ाई लड़ते रहें लड़ाई लड़ते रहेंगे यह बात है उन्होंने कहिए निकलने के बाद बहुत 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 शुक्रिया फिलाल तमाम चानकारी के लिए संदीप आपका